हेलो एवरीवन, आज का कॉन्सेप्ट लिया है micro economics में। Micro economics में consumer budget. Consumer budget का मतलब क्या है? कंज्यूमर कौन होता है? हमारे कस्टमर, हमारे उपभोक्ता। उसका बजट क्या है? उसकी मंथली इनकम या उसकी पूरे साल की जो भी उसने इनकम कमाई है। पूरे जैसे हम मंथली बजट सेट कर रहे हैं तो मंथली उसकी किसी भी कंज्यूमर की मंथली इनकम के अकॉर्डिंग वो अपने खर्चे खर्चे करेगा और सेविंग भी उसके अकॉर्डिंग करेगा। मान लो किसी एक व्यक्ति की इनकम, मान लो पर्सन ए है, उसकी मंथली इनकम कितनी है? Rupees ten thousand per month. तो वो दस हज़ार को इस तरह खर्च करेगा कि उसके मंथली नीड भी पूरी सेटिस्फाई हो जाए और मंथ के एंड में मान लो उसके पास कुछ सेविंग भी बचे। मान लो कोई सेविंग नहीं बची, लेकिन उसके जो टेन थाउजेंड उसने इस अकॉर्डिंग खर्च करने हैं, जो उसने जो भी वो गुड्स खरीदेगा वो उसकी मनी यूटिलाइज होनी चाहिए, गुड्स नीड सेटिस्फाई करने वाली होनी चाहिए, ये उसका बजट है। जैसे ये आपके पास मीनिंग लिख रखा है कि एक कंज्यूमर के पास मान लो कोई पर्सन ए है, जैसे एग्जांपल ली थी, मान लीजिए उसके पास रुपीज़ सिक्सटी है, रुपीज़ सिक्सटी खर्च करके वो दो गुड्स लेना चाहता है, good one and good two. अब यहाँ पे मान लीजिए गुड वन की प्राइस टू रुपये पर यूनिट है और गुड्स टू की प्राइस रुपीज़ पर वन पर यूनिट है, तो उसने सिक्सटी रुपीज़ गुड्स वन और गुड्स टू पे ही खर्च करनी है। या तो वो ऐसे करेगा कि गुड्स वन सारी की सारी ले लेगा, टू बिल्कुल नहीं लेगा, या वो ऐसे करेगा कि सिक्सटी रुपीज़ से गुड्स टू सारी ले लेगा, वन कुछ नहीं लेगा। एंड अगर उसने गुड वन भी लेनी है, गुड्स टू भी लेनी है, तो वो देखेगा कि गुड्स वन कितनी लेनी है, गुड्स टू कितनी लेनी है। जैसे ये शेड्यूल में दिखाया गया है स्टार्टिंग में। अब याद रखना उसके पास रुपीज़ सिक्सटी है और गुड वन की प्राइस कितनी है, रुपीज़ टू पर यूनिट, और गुड्स टू की प्राइस कितनी है, rupees one one per unit. अब ए पहले कॉम्बिनेशन में आप देखो, अगर उस कंज्यूमर ने गुड वन कोई भी नहीं लेनी, ज़ीरो लेनी है, तो उसके पास पूरे सिक्सटी रुपीज़ बचे हैं, वो सिक्सटी यूनिट ले सकता है उन सिक्सटी रुपीज़ से, क्योंकि एक गुड्स की price rupees one per unit है। एंड सेकेंड केस में देखिए, सेकंड सेट में ये सेट हो गए, ये सेट मान लो A S, set B, set C, set D. मान लो उसने सेट ए में, ये मान लीजिए सेट ए हो गया, this is set B, this is set C, this is D. अगर उसने गुड्स वन की कुछ क्वांटिटीज लेनी है, सपोज वो बोलेगा कि मैंने गुड्स वन की दस यूनिट लेनी है, तो डियर स्टूडेंट आप देखो गुड्स दस यूनिट दस खरीदते हैं, एक की प्राइस कितनी है, दो रुपये, तो उसने ट्वेंटी रुपीज़ तो यहाँ पे खर्च कर दिए, ये यूनिट होगी, ये रुपीज़ होगी, तो उसके पास सिक्सटी रुपीज़ थे, बाकी कितने बचे, सिक्सटी माइनस ट्वेंटी, फोर्टी, तो फोर्टी रुपीज़ यहाँ पे लगा देगा और फोर्टी ही यूनिट मिलेंगे, क्योंकि इसकी एक की कीमत रुपीज़ वन पर यूनिट है। मान लीजिए उसने गुड वन की क्वांटिटी ज़्यादा बढ़ानी है, ट्वेंटी यूनिट्स लेनी है, उसने ट्वेंटी यूनिट्स ले लिए, एक की कीमत रुपीज़ टू है, एक की कीमत रुपीज़ टू है, तो टोटल रुपीज़ यहाँ पे उसने कितने खर्च कर दिए, फोर्टी रुपीज़।
ये रुपीज़ हैं, ये यूनिट्स हैं। अब फोर्टी रुपीज़ खर्च करके उसने ट्वेंटी यूनिट गुड वन की ले ली। अब उसके पास रुपीज़ सिक्सटी थे, बाकी रुपीज़ कितने बचे? Sixty minus forty rupees twenty उसके पास है। तो वो ये गुड जो टू है उसके पूरे ट्वेंटी यूनिट्स ले लेगा, ओके। अगर उसने गुड वन की और क्वांटिटी बढ़ानी है, मान लो थर्टी यूनिट्स लेनी है, तो थर्टी यूनिट्स थर्टी लिए हैं, एक की प्राइस रुपीज़ टू है, तो पूरे सिक्सटी रुपीज़ तो यहाँ पे खर्च हो गए। तो यहाँ पे उसके लिए कोई भी सिंगल रुपीज़ नहीं बचेगा, वो गुड्स टू की क्वांटिटी कुछ नहीं ले सकता। तो इस अकॉर्डिंग वो अपनी रुपीज़ डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशन के ऊपर लगा सकता है, कॉम्बिनेशन ए या बी या सी या डी, ओके। वो अपनी विश के अकॉर्डिंग, अपनी नीड के अकॉर्डिंग गुड कॉम्बिनेशन ये खरीद सकता है। नीचे मान लो आपको दिया गया है ये कि जो ये हमारी जो वो बजट सेट करेगा अपने बजट के हिसाब से, अपनी मंथली इनकम के हिसाब से, अपने गुड्स के हिसाब से कितनी उसने गुड्स लेनी है, गुड्स की प्राइस के हिसाब से और, और अपने इनकम के हिसाब से अपना बजट फिक्स करेगा। जैसे मान लो बाजार में कोई भी कोई भी कंज्यूमर जाता है, वो जो भी गुड्स खरीदेगा वो अपनी बजट के हिसाब से खरीदेगा, जितनी मनी उसने उसके ऊपर लगानी है। तो उसमें गुड्स खरीदने के टाइम क्या दिखाया जाएगा, कितनी गुड्स खरीदनी है, कौन कौन सी गुड्स खरीदनी है, कितनी उनकी प्राइसेस है और कितना उसका बजट है। और बजट शेड्यूल का आपने ये कर्व जरूर बनानी है। कर्व कर्व हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कर्व के बिना मार्क्स नहीं मिलेंगे आपको। कर्व कैसे दिखानी है, जो गुड्स आप इंक्रीज कर रहे हो वो ओ एक्स एक्सिस के ऊपर लेनी है। ये कितनी लेनी है आपने, दस बीस तीस जितनी चाहो, ये अपने शेड्यूल के अकॉर्डिंग लेनी है। और ओ वाई एक्सिस के ऊपर आपने गुड्स टू लेनी है। गुड्स टू हमारी मिनिमम अमाउंट जीरो थी और मैक्सिमम अमाउंट कितनी थी हमारी सिक्सटी, ऐसी ले लो, ओके। तो आपने पॉइंट्स डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स लगानी है। पॉइंट्स कैसे लगानी है, मान लीजिए, मान लो आपने जैसे ए पॉइंट के ऊपर गुड्स वन कितनी थी जीरो और गुड्स टू कितनी थी सिक्सटी, तो ये पॉइंट आ जाएगा, ये जीरो ये सिक्सटी। और सेकंड पॉइंट के ऊपर आपने बी पॉइंट के ऊपर क्या लिया था, गुड्स वन है जो वो टेन थी और गुड्स जो टू है वो हमारी फोर्टी होगी थी, तो यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा आपका, ओके। और थर्ड कॉम्बिनेशन सी कॉम्बिनेशन के ऊपर कंज्यूमर ने क्या किया था, अगर गुड्स टू गुड्स जो वन है वो ट्वेंटी लेनी है तो गुड्स टू उसके पास ट्वेंटी आ गई, तो यहाँ पे अपना आपका पॉइंट यहाँ पे आ जाएगा, ओके। अब लास्ट कॉम्बिनेशन के ऊपर अगर उसने डी कॉम्बिनेशन लेना है, मीन्स उसने गुड्स वन है वो थर्टी लेनी है, तो ये ज़ीरो के साथ मैच करेगा कि इसकी ये लाइन ज़ीरो को शो कर रही है, ये ज़ीरो वाली है, ओके। ये यहाँ पे तो आपने पॉइंट्स लगाने के बाद आप देखना यहाँ पे आपकी ये लाइन आ जाएगी, लाइन ड्रॉ करना बाद में हर एक पॉइंट के जो कॉर्नर पे टच करेगी लाइन लेना।
जो ये हमारी बजट लाइन है, बजट लाइन शो कर रही है हमारे डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशन को कि कौन सा कॉम्बिनेशन लेना है। डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशन में से कंज्यूमर सिर्फ एक कॉम्बिनेशन लेगा। और आपकी ये बजट लाइन की इक्वेशन क्या बन गई, P X commodity X, P, P one, sorry P one का मतलब price of good one into commodity of one, कितनी यूनिट लेनी है, प्लस दूसरी गुड्स की प्राइस और दूसरी गुड्स की कमोडिटी। ये मैं आपको शो करके दिखा रही हूँ। ये देखो, मान लो आपने कॉम्बिनेशन जैसे बी लेना है, कॉम्बिनेशन बी लेना है, कॉम्बिनेशन बी लेना है तो कैसे बनेगा, बी की जैसे एक्स वन, गुड वन की प्राइस कितनी है हमारे पास, टू, ओके, और ये पी वन हो गया, पी वन, और इतनी इसकी क्वांटिटी कितनी ली है आपने, मान लो दस क्वांटिटी ली है, प्लस ये हो गया हमारा P one X one, P one means price of one commodity, X one का मतलब कितनी आपने क्वांटिटी ली है, प्लस का plus P two, goods two की प्राइस हमारे पास कितनी थी, रुपीज़ वन, और गुड्स टू की हमने कमोडिटीज़ कितनी ली है, फोर्टी, फोर्टी, ओके। ये देखो हमारा ट्वेंटी प्लस फोर्टी ये बन गया rupees sixty, rupees sixty, okay. इस तरह हमारी इक्वेशन पता चलेगी सारी। ये देखो यहाँ पे लिखा भी हुआ है, वाई का मतलब टोटल बजट, पी वन का मतलब price of one commodity, X one का मतलब quantity of one commodity, P two का मतलब सेकंड गुड्स की प्राइस, ऐसी आपने ये लेना है, ओके। तो डियर स्टूडेंट, ये मेरी थो-, छोटी सी एफर्ट थी कि what is budget, what is budget set and what is budget line. अगर ये मेरी वीडियो पसंद आई तो मेरी वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर जो पर्सन ये वीडियो देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइबर नहीं है, आगे की ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए please subscribe my this channel Commerce Classes By Nishu Madam. It's okay.